ABP Ganga की खबर का बड़ा असर भी हुआ है। गौवंश के मामले में एक्शन लिया गया है। अब डीएम-अधिकारी baipur goshala में पहुंचेंगे। सिर्फ आज की बात करें तो 30 गायों की मौत हो चुकी है। एक हफ्ते में 100 से ज्यादा गौवंशों की मौत हुई है। ABP Ganga ने प्रमुखता से इस खबर को दिखाया। अब कमिश्नर के निर्देश पर नगर आयुक्त गौशाला पहुंचे हैं। एसडीएम समेत कई अधिकारी भी गौशाला पहुंचे हैं। कुछ देर में डीएम भी बाई baipur goshala पहुंचेंगे। तो आपको बताएं, ये खबर हमने प्रमुखता से दिखाई कि किस तरह से ठंड की वजह से हफ्ते भर से गौवंशों के मौत का सिलसिला थम नहीं रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि जिसकी जिम्मेदारी है, जिसे ये जिम्मा सौंपा गया है गौवंशों की, गौशालाओं की देखभाल का, कम से कम वो तो सुध लें, देखे तो सही, पूछे तो सही कि आखिर लगातार इतने गौवंश की मौत के पीछे का मामला क्या है। क्या ठंड है? ठंड है तो गौशाला में रहने के क्या फायदे जब ठंड से बचाव ही ना हो पाए, या फिर कुछ और वजह है? ये सारी चीजें पता तो तब चलेंगी जब कोई सुध लेगा। लगातार खबर दिखाने के बाद असर हुआ है, जहां अब डीएम से लगाए तमाम संबंधित विभाग के आला अधिकारी baipur goshala पहुंचेंगे और जायजा लेंगे। लेकिन अब पहुंचने के बाद क्या चीजों को दुरुस्त नहीं कर दिया जाएगा? जब से खबर दिखाई जा रही है और अब पहुंचने के बीच का अंतर भरा नहीं जा सकता है। लेकिन मौत के आंकड़ों से कहीं खिलवाड़ ना हो। कितने गौवंशों की मौत हुई है, कम से कम ये तो कहीं मेंशन होगा, कहीं रजिस्टर होगा। नितिन से जानकारी लेते हैं। नितिन, ये बताइए, जब से हम खबर चला रहे हैं अब जाके उसका असर हुआ है, अधिकारी पहुंचेंगे, इस बीच तो दुरुस्त कर लिया जाएगा, मोटा मोटी साफ सफाई तो कर दी जाएगी, लेकिन क्या कहीं ये मेंशन होता है, कहीं लिखा होता है कितने गौवंश थे, कितनों की मौत हुई, ये क्या रिकॉर्ड रहेगा?
देखिए, बिल्कुल आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से खबर चलाई गई उसके बाद कमिश्नर के निर्देश पर नगर आयुक्त अरुण प्रकाश मौके से मौके पर पहुंचते हैं, यानी baipur goshala पहुंचते हैं, जो अमूमन अपने दफ्तर से बिल्कुल हिलते नहीं हैं क्योंकि रूम में उनके ऑफिस में रूम हीटर लगा हुआ है।
हम्म।
और उसके बाद वो वहां से मुझे फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि यहाँ कुछ ऐसा है नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
मैंने बोला कैमरा झूठ नहीं बोलता है और हमारे पास सब कुछ कैमरे में रिकॉर्ड है और इसको हम कमिश्नर अनिल कुमार और डीएम एनजी रवि कुमार को दिखा चुके हैं और उसके बाद आपको निर्देशित किया गया कि आप तुरंत मौके पर पहुंचे।
हम्म।
कुल मिला के कहा जाए पिछले एक सप्ताह से लगातार baipur goshala, जो बहुत बड़ी गौशाला है, नंदीशाला है, वहां सैकड़ों की तादाद में गौवंश दम तोड़ रहे हैं। और इवन अब तो ये है कि जो गरुड़ वाहन होते हैं जिसमें शव को लेकर जाया जा, ले जाया जाता है, डेड बॉडीज ले जाई जाती हैं गौवंशों की, उसको अब तो वहीं उसी गौशाला में गड्ढा खोदकर उसको दफनाया जा रहा है।
हम्म।
ABP Ganga के कैमरे पर ये सब कुछ एक्सक्लूसिव तस्वीर कैमरे पर कैद हुई है।
हम्म।
सुबह आठ बजे जब ABP Ganga की टीम baipur गौशाला, जो बिल्कुल सिकंदरा स्मारक के पीछे है, शहर के बाहर है, वहां पहुंची थी तो लाशों का ढेर लगा हुआ था और उन हमारे पास कल ही कल से ही ये तस्वीरें आ गई थी कि किस तरीके से दर्जनों की तादाद में रोजाना गौवंशों की मौत हो रही है।
हम्म।
एक तस्वीर तो इतनी ज़्यादा हृदय विदारक है कि वहाँ चारा भी नहीं है और ऐसे में टाट बोरी खाते हुए गौवंश नजर आ रहे हैं। पूरे गौशाला, पूरी गौवंश जो नंदीशाला है, वहां लगातार कई सारे गौवंश दम तड़प तड़प कर अपना दम तोड़ रहे हैं, ठिठुर ठिठुर कर अपना दम तोड़ रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और आज करीब तीस से ज़्यादा गौवंशों को मैंने ही अपनी आंखों से उनको मरे हुए देखा है और ऐसे में करीब दो दर्जन से ज़्यादा, तीन दर्जन से ज़्यादा गौवंश आज भी दम तोड़ सकते हैं।
हम्म। नितिन, अब ये बताइए, ऐसे में जो जनाब हीटर वाला रूम नहीं छोड़ पा रहे हैं, जिन्हें बहुत जाड़ा, बहुत ठंड लग रही है, वो उन्हीं के हवाले, उन्हीं के जिम्मे में था, और अब ये जब ये सारी चीजें सामने आएंगी, क्या कोई चांस है कि ये आंकड़ों की सौदागिरी कर दें, हेर फेर कर दें, कोई कहीं भी स्कोप बनता है?
देखिए बिल्कुल स्नेहलता, वहाँ लोगों से बात की तो उनको जो मौके पर जो गायों से प्रेम करते हैं, अक्सर घूमने आ जाया करते हैं और उनको चारा खिलाते हैं, उनका कहना है कि अगर चौबीस गाय मरी हैं तो दो हटा देते हैं, आगे का चार दिखाते हैं और ऐसे ही एक आंकड़ों की हेराफेरी करते हैं। और ये बड़े अधिकारी जो जिला संभाल रहे हैं या मंडल संभाल रहे हैं उनके पास ये देते हैं और कहते हैं कि सब कुछ ऑल इज वेल है, सब कुछ ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल यही।
और यही वजह है कि जब ABP Ganga ने ये तो बिल्कुल साक्ष्यों के साथ ये स्टोरी दिखाई है तो उसके बाद अब जबरदस्त हड़कंप मचा हुआ है।
हम्म। हम्म।
डीएम मौके पर पहुंच रहे हैं, तमाम एसडीएम सदर से लेकर नगरायुक्त से लेकर सीवीओ से लेकर तमाम अधिकारी मौके पर पहुंचे हुए हैं।
बिल्कुल नितिन, ये मेहनत साकार तभी होगी कि सरकार की ओर से, सीएम की ओर से इतने क्लियर स्ट्रिक्ट हैं ये आदेश, ये निर्देश कि गौशालाओं की देखभाल व्यवस्था कीजिए। ऐसे में कोई वजह नहीं है कि चूक की गुंजाइश बनती हो। लेकिन अब यहां अगर कार्रवाई होगी तो कम से कम आगरा में तो ये खबर फैले कि अगर गौशालाओं का ध्यान नहीं रखेंगे तो कड़ी कार्रवाई होगी। नितिन, आप लगातार अपडेट हमारे साथ भेजते रहें, साझा करते रहें। अभी आपका शुक्रिया। फिर से हम आपका रुख करेंगे अगर कुछ ऐसी अपडेट वहां से मिलती है। आगरा की हालत और तस्वीरें तो दिखाई।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा Twitter हैंडल है twitter.com/abpganga।